अब बज चुके हैं शाम के पाँच और मैं आ गई हूँ बाहर। Hi friends, welcome back to my channel. और मैं आ गई हूँ बाहर, शाम के पाँच बज चुके हैं। चाय वाय जो है घर में मैंने बना दी है, सब लोगों ने पी ली है। और आज फ्रेंड्स हमने बनाया था दाल बाटी चूरमा, जो राजस्थान की फेमस डिश है, और वो भी बनाया था जगरे पे, जो रियल टेस्ट होता है। ये देखिए, ये राख है जो उसकी बची हुई है। और सॉरी फ्रेंड्स, मैं क्लिप जो है नहीं बना पाई क्योंकि लाइट नहीं थी और फ़ोन मेरा स्विच ऑफ हो रखा था। तो आशा करती हूँ आपको आज का ये ब्लॉग पसंद आएगा। पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलिएगा। और अभी तक आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ना hamari priyanka bindani को, तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, सपोर्ट कीजिएगा। और फ्रेंड्स ये उपले हैं, इनको जो है मैं परात में रख के एक साइड रख देती हूँ, क्योंकि ये जो राख है वो भी मुझे अभी साफ़ करनी है। तो ब्लॉग में अंत तक बने रहिएगा, बहुत इंटरेस्टिंग ब्लॉग होने वाला है। और मैं आज आपका जो है मेरा बफेलो के साथ जो मेरा evening routine है वो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो यहाँ देखिए चिमटा वगैरह भी मैंने रख दिया है। और अब जो है मैं देखिए ये, ये गोबर का रखा है भैंस ने, तो ये इसको जो है पहले हटाऊंगी। और फ्रेंड्स पतझड़ का मौसम चल रहा है तो इतने ज़्यादा जो है पत्ते झड़ रहे हैं, बहुत ज़्यादा। और कितनी बार भी जो है घर को साफ़ कर लो आप, बार बार जो है वैसा ही हो जाता है, क्योंकि हमारे यहाँ जो है पेड़ लगे हुए हैं काफ़ी सारे अंदर, तो इस वजह से सारे पत्ते जो हैं आंगन में फैल जाते हैं, गिर जाते हैं सारे। तो यहाँ पे जो है गोबर मैंने उठा लिया है और इसको एक साइड रख दूँगी अभी। आ, बाद में जो सारा कचरा एक साथ हो जाएगा तब उसके बाद उसको इसको है घूड़े में डालूंगी। और ये देखिए मैं जब गोबर उठा रही थी तो मेरे पीछे कर रही थी कि जैसे ही मतलब मेरी साड़ी इसके मुंह में आ जाए, इसको बहुत शौक है ना साड़ी खाने का, तो इस वजह बहुत शैतान है ये। और यहाँ से अब जो है मैं थोड़ा सा साफ़ सुथरा करूँगी यहाँ से, क्योंकि पेड़ों के पत्ते जो हैं बहुत ज़्यादा, जो आपको बता रही थी ना मैं, झड़ रहे हैं बहुत ज़्यादा। और कुछ बच्चों ने जो है गन्ने चूसे थे तो उस के भी काफ़ी सारे जो हैं छिलके हैं। और ये देखिए बाइक जा रही है तो उसकी आवाज़ जो है आपको सुनाई देगी। और यहाँ पर जो है गन्ने के छिलके थे काफ़ी सारे और पत्ते थे, तो बार बार जो है कितना ही साफ़ कर लो, बार बार जो है ये गंदा हो जाता है और अच्छा भी नहीं लगता फ्रेंड्स, क्योंकि ये हमारे घर का आंगन है, मेन डोर के पास ही ये है सबसे ज़्यादा, तो अच्छा नहीं लगता। कोई भी आए तो सोचता है कि शायद हो सकता है हमने जो है सफाई नहीं की है इस वजह से। और कम से कम दिन में जो है पाँच से छः बार यहाँ सफाई हो जाती है। और ये देखिए इस टूपी पे है ना झाड़ू लगाने से कितनी सारी डस्ट हो गई, ये देखिए कितनी गंदी हो गई है बेचारी इस टूपी, क्योंकि जब भी झाड़ू लगाते हैं ना तो हवा चल रही है तो डस्ट जो है इसके ऊपर लगती है, तो ये बेचारी जो है गंदी हो जाती है। तो यहाँ पे जो है और इस टोपी अभी बैठी हुई है ना, खड़ी होगी तो देखिएगा इसके नीचे भी जो है काफ़ी सारे पत्ते हो रहेंगे। और ये देखिए कितने सारे पत्ते फ्रेंड्स झड़ रखे हैं, ये देखिए सारे पत्ते पीले पड़ गए हैं। और जब ये पत्ते सारे गिर जाएंगे ना तो फिर जो है सारे नए पत्ते आएंगे शुरू से, और फिर जो है बहुत ही अच्छे लगेंगे पेड़। और इस तरह से जो है गंदगी फैलना कम भी हो जाएगा। तो इस तरह से अभी तो जो है एक बार सारे पत्ते ही झड़ेंगे ये। तो चलिए मैं जो है अपना काम कर लेती हूँ, क्योंकि अभी है ना बहुत सारा काम जो है मुझे बाकी है। और ये देखिए यहाँ पे जो है बच्चे खेल रहे हैं और ये है ना अपनी ट्रेन बना रखी थी इन्होंने, पट्टे होते हैं ना वो लकड़ी के पट्टे, प्लास्टिक के पट्टे ले रखे थे और उनसे जो है अपनी ट्रेन बना रखी थी। और ऐसे बोल रहे थे कि, कि जयपुर जाना है, दिल्ली जाना है, जैसे एक बस का ड्राइवर बोलता है ना <laughs> इस तरह से, वो सॉरी बस का कंडक्टर बोलता है उस तरह से ये बोल रहे थे और खेल रहे थे दोनों बच्चे। आ, तो थोड़ी क्लिप इनकी मैंने ले ली है। और यहाँ पर जो है ये देखिए ये जो राख थी ना इसको भी जो है मैं एक परात में भर लूँगी। तो उस परात में जो उपले थे ना उनको मैं बाहर निकाल लूँगी परात से, और परात को वापस लेके जो है मैं आ रही हूँ, क्योंकि ये जो राख है ना ये भी जो है वैसे साफ़ भी करनी है यहाँ से, क्योंकि अच्छा नहीं लग रहा। और फिर ये जो राख है उसको हम जो हाँ हमारा खाद बनाते हैं ना उसके वहाँ पे जो है इसको डाल आएंगे, तो ये भी जो है काम आ जाएगी इस तरह से। तो यहाँ पे मैं ले रही हूँ भरने के लिए गत्ता, इससे क्या है बहुत जल्दी जो है ये भरने में आ जाएगी। और इसको जो है भर लेते हैं। और इसको इसलिए नहीं भरा था अभी तक क्योंकि ये बहुत ज़्यादा जो है गर्म होती है इस वजह से। और अब ये बिल्कुल ठंडी हो गई है, देखिए हाथ में लगा रही हूँ, बिल्कुल ठंडी है ये। तो इसको जो है हम भर लेंगे। और आज जो है मम्मी और मेरी जो जेठानी है वो खेतों पे गई हुई हैं, तो घर पे इस समय मैं ही अकेली हूँ, मुझे ही जो है ये सारा काम करना है। तो जल्दी से जो है मैं ये कर लेती हूँ। और देखिएगा और क्या-क्या काम है जो मैं करने वाली हूँ आज। और आप लोगों को जो है ये गांव के ब्लॉग बहुत ही पसंद आते हैं, आप लोग जो है बहुत इन्हें पसंद करते हैं, अपना प्यार सपोर्ट देते हैं। तो प्लीज़ मेरे इस वीडियो को भी अपना प्यार दीजिएगा, सपोर्ट कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जैसा प्यार आप आपकी प्यारी प्रियंका को देते आए हैं, देते रहे हैं, वैसा ही प्यार जो है hamari priyanka bindani को भी दीजिए, क्योंकि वहाँ भी मैं आपकी प्यारी प्रियंका हूँ और यहाँ पर भी मैं आपकी प्रियंका बिंदनी हूँ। तो प्लीज़ अपना सपोर्ट कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए मेरे वीडियो को। और बहुत जल्दी जो है मैं आप लोगों के सामने लाइव भी आऊँगी मेरे इस न्यू चैनल पे। उसके इन्फॉर्मेशन जो है मैं आपको आ, मेरी जो कम्युनिटी है आपकी प्यारी प्रियंका उस पर जो है दे दूँगी, तो आप सभी जो है आइएगा ज़रूर। तो यहाँ पे देखिए आपसे बातें करते हुए आ, मैंने जो है पूरी राख इसमें भर ली है।
और अब जो है इसको मैं एक साइड रख दूँगी क्योंकि गोबर को और इसको एक साथ ही मैं ले जाऊँगी। तो फिर से जो है मुझे इधर से साफ़ करना पड़ेगा क्योंकि अभी जो है ना, और ये देखिए डस्ट जो है ना मेरे हाथों से उड़ रही है। फ्री का है ना फ्रेंड्स, पाउडर लग गया है <laughs> फेस पे। और ये देखिए फ्री का पाउडर लग रहा है मेरे फेस पे और हाथ भी देखिए कितने सारे गंदे हो गए हैं। और स्टूपी जी हमारी खड़ी हो गई तो देखिए स्टूपी के नीचे कितना सारा जो है पत्ते और गन्ने के जो है छिलके हो रखे हैं काफ़ी सारे। तो चलिए जो अपना काम अधूरा रह गया है उसे जल्दी से जो है पूरा करते हैं। और ये स्टूपी देख रही है, शायद इसको प्यास लगी है, तो लो स्टूपी पानी पी लो। और ये देखो पानी नहीं पी रही है, छः छः ऐसे बोलते हैं, पानी पिलाते हैं तो तो इसको बोल रही हूँ तो मैं पी नहीं रही है, शायद ये दूर है इसका, तो थोड़ा जो है इसको मैं पास कर देती हूँ, शायद ये पी ले। चलिए थोड़ा सा इसको जो है पास खिसकाते हैं, देखिए पीते हैं कि नहीं पीती है, कितना पीती है। तो ये देखो पास खिसकाने पे जो है ये पीने लग गई है देखिए। और इसको प्यास नहीं है ज़्यादा, थोड़ी सी इसको प्यास थी तो इसने जो है पानी पी लिया है, ये इतना ही पानी पिएगी। अगर इसको प्यास होती तो ये पूरा पानी पी जाती, मुझे और भी जो है काफ़ी सारा पानी इसके लिए लाना पड़ता, तो इसको जो है प्यास नहीं है। और बहुत ही प्यारी, बहुत ही अच्छी स्टूपी है। स्टूपी ज़रा मुँह ऊपर करो अपना, देखो जो ऊपर करो ऊपर करो, सब लोग आपको देख रहे हैं, आपको बहुत प्यार करते हैं सब लोग और आपके वीडियो को बहुत सारा प्यार देते हैं आज जिस भी वीडियो में आप होती हो। तो ये देखो स्टूपी है ना हमारी, बहुत ही सुंदर है, बहुत ही प्यारी है। मैं आपको बोलती हूँ ना हर वीडियो में बहुत ही सीधी है, इतनी सीधी है ये कि अगर इसके ऊपर बच्चे सो भी जाएँ ना तो ये बिल्कुल भी इधर उधर नहीं हिलेगी। और बहुत अच्छी है ये स्टूपी और मुझे तो बहुत अच्छी लगती है। मेरा मन करता है मैं स्टूपी को अपने साथ ही ले जाऊँ, पर क्या करूँ मेरे यहाँ जगह नहीं है। अगर कभी ऐसा हुआ ना कि मेरे पास जगह हुई या मैं कहीं ऐसी जगह शिफ्ट हुई कि जहाँ पे ऐसी कच्ची जगह होगी और वहाँ मैं इसको रख सकती हूँ, तो मैं ज़रूर जो है स्टूपी को अपने साथ रखूँगी। और तब तक तो शायद हो सकता है इसकी बेटी मुन्नी बड़ी हो जाएगी तो मुन्नी को ले जाएंगे। तो बहुत ही प्यारी है हमारी स्टूपी और मुझे बहुत अच्छी लगती है, देखिए बहुत प्यारी है ये। और है ना मैंने और स्टूपी ने होली नहीं खेली थी तो बहुत टाइम हो गया, पता नहीं मेरा क्यों मन किया कि मैं होली नहीं खेल पाई थी। और है ना फ्रेंड्स, हम सब लोग जो है अपने दोस्तों के साथ, अपने परिवार वालों के साथ होली खेलते हैं, पर इन बेजुबान जानवरों के साथ कोई होली नहीं खेलता। तो मैं जो है स्टूपी के साथ होली खेली हूँ। अब आप लोग बोले होंगे, बोलोगे कि होली तो निकल गई, तो हाँ फ्रेंड्स होली निकल गई, पर इंसान जो है अपने मन से जो है त्योहारों को मनाता है। और उस समय जो है आपको पता है मेरा जो माइंड था वो बिल्कुल ख़राब हो रखा था, बहुत ज़्यादा मैं परेशान थी, प्रॉब्लम में थी। तो मैं आज जो है स्टूपी के साथ होली खेल रही हूँ और स्टूपी की तरफ से मैंने जो है अपने सर पे और गालों पे थोड़ी सी जो है गुलाल लगा ली है और मुझे बहुत अच्छा लगा। आ, मैं गुलाल से ही जो है होली खेलती हूँ। और देखिए कितना अच्छा पोज़ लग रहा है हम दोनों का, स्टूपी का और मेरे साथ। तो मैं आप लोगों से भी यही बोलूँगी कि आप लोग भी जो हैं, अगर आपके घर में भी ऐसे कोई जानवर हैं जिन्हें आप पालते हैं तो प्लीज़ उनके साथ भी जो है अपना प्यार शेयर कीजिएगा। और मुझे बहुत अच्छा लगा इस टूपी के साथ होली खेल के, क्योंकि हम अपनों के साथ तो खेलते हैं तो ये भी तो हमारे अपने ही हैं, तो इनके साथ बेजुबान जानवरों के साथ भी हमें अपने जो है त्यौहार मनाने चाहिए। तो चलिए इस टूपी में जो है इस गुलाल को रख देती हूँ। और इस टूपी देखिए कितनी सुंदर लग रही है। तो ये मैं दे देती हूँ इसको बेटे को, ये रख के आ जाएगा इसे। और यहाँ जो है इस टूपी के नीचे काफ़ी सारा पत्ते हो रखे हैं और छिलके हो रखे हैं गन्ने के। बच्चों ने जो है ना हर कहीं मतलब यहीं आंगन में जो है गन्ना चूसा था, तो इधर उधर जो है छिलके डाल दिए थे, एक साइड नहीं डाले थे। और ये राख भी बहुत सारी हो गई है, तो यहाँ से भी जो है हम लोग थोड़ा साफ़ कर देंगे, क्योंकि बच्चे हैं ना, ये खुला आंगन है, कच्चा है, तो बच्चे हैं ना, ज़रूरी नहीं है कि हमेशा जो है स्लीपर डाल के ही इधर उधर घूमें या खेलें। बच्चे जो है बिना स्लीपर के भी जो है खेलते रहते हैं यहाँ कच्चे आंगन में, और इन्हीं पैरों को लेके जो है ऊपर चढ़ जाते हैं, अंदर रूम में चले जाते हैं, तो बहुत ज़्यादा जो है गंदगी हो जाती है। तो इसलिए इससे अगर राख के पैर गए ना तो और भी ज़्यादा गंदा हो जाएगा, ब्लैक ब्लैक सा। तो इस वजह से यहाँ पे जो है साफ़ करना बहुत ज़रूरी है। और स्टू भी देखिए एक टक लगाई हुई है रोड की साइड, देख रही है कि आ, कोई आ जाए। और फ्रेंड्स कोई ना कोई है ना जो रास्ते में गुजर रहा है, कभी कोई कबाड़ी वाला जा रहा है, कभी कोई जा रहा है, तो आपको आवाज़ जो है सुनाई दे रही होगी। और देखिए ऐसे ज़ोर ज़ोर से आवाज़ लगाते हैं हमारे गाँव में जो हैं कबाड़ी वाले हैं जो हैं इस तरह से। तो यहाँ बच्चे अपने खेलने में मस्त हैं और मैं जो है अपना काम कर रही हूँ। और अभी जो है बहुत सारा काम मेरा बाकी है और मम्मी आएंगी उससे पहले पहले मुझे जो है अपना ये सारा काम फिनिश कर लेना है, क्योंकि काफ़ी देर हो गई है मम्मी और इनको गए। मुझे जो है काफ़ी सारे मैंने जो है बर्तन साफ़ करे थे सारे, जो है दाल बाटी खाया था हम सभी घर वालों ने, तो वो सारे जो बर्तन थे वो मैंने साफ़ किए थे, यहीं बाहर बैठ के साफ़ किए थे। पर वो आपको बता रही थी ना, मेरा फ़ोन जो है चार्ज नहीं था, तो वो क्लिप भी मैं शेयर नहीं कर पाई। नहीं तो है ना गांव में ऐसे धरती में बैठ के बर्तन मांजने का भी एक अलग ही मज़ा होता है। और इधर से देखिए ये जो हैं पत्ते इधर भी बहुत सारे हो रखे हैं। इधर भी हमारे यहाँ अशोका का पेड़ लगा हुआ है, तुलसी के पत्ते लगे हुए हैं, और गेट के इधर के साइड भी जो है अशोका के पेड़ लगे हुए हैं। और चिड़ियाओं की आवाज़ आ रही है चहकने की। और अभी फ्रेंड्स पता नहीं तुलसी में जो है ना कीड़े लग गए थे, तो आपको तुलसी के ऊपर वाइट वाइट पाउडर सा दिख रहा होगा, तो ये अभी है ना डाला है, जिससे कि जो तुलसी है थोड़ी ग्रो करे। बहुत जो है तुलसी ख़राब हो गई थी, पत्ते ख़राब हो गए थे, तो पापा ने जो है ये डाला था लाके पाउडर। और यहाँ से जो है मैं इस कचरे को ना एक साइड ही कर दूँगी। देखिए पहले जहाँ इकट्ठा हो रहा है सुबह का, तो इसको एक साइड ही मैं रख कर दूँगी। और ये जो है ना फ्रेंड्स, ये कचरा जो है इसको हम नहीं फेंकेंगे, इसको भी जो है हम अपनी जो खाद बनती है ना, जहाँ हम गोबर वगैरह को डालते हैं, वहाँ हम इन पत्तों को डाल के आ जाएंगे।
क्योंकि पत्ते जो है ना हमारे, ये जो है वेस्ट नहीं होंगे हमारे, पत्तों की भी जो है खाद बनती है, गल के जो है ये भी खाद का काम करते हैं पत्ते भी। और इसमें से जो ये प्लास्टिक वगैरह डिस्पोजल वगैरह आपको दिख रहे हैं, उन सबको हम अलग करके उनको जो है जला देंगे। और जो और पत्ते वगैरह हैं उनको हम जो है अपने बाड़े में डाल आएँगे जहाँ जो है खाद बनाई जाती है। तो मेरा जो है ये काम हो चुका है और स्टूपी के यहाँ थोड़ा सा जो है पॉलीथीन रह गई है स्टूपी के यहाँ, देखिए ये रह गई है। तो ये मैंने जो है कर दिया। बच्चों ने देखो पूरा गन्ना खा के जो लास्ट की डंडी <laughs> बची है ना वो स्टूबी को डाल दिया, तो स्टूबी नाराज़ हो गई, देख लो खाई नहीं है वो स्टूबी ने। और इस तरह से जो है मेरा ये काम तो हो चुका है आंगन को साफ़ करने का। आंगन देखिए अब दिखाऊंगी आपको, थोड़ा अच्छा लग रहा है, थोड़ा साफ़ सुथरा सा होता है ना तो अच्छा लगता है। तो चलिए अब जो है अपन करते हैं दूसरा काम जो है मैं करूँगी, काफ़ी सारा काम जो है करना बाकी है। और ये देखिए मुझे जो है जुकाम हो गई है, क्योंकि गर्मी है, पसीने में जब भी पानी पी लेते हो तो थोड़ी जुकाम हो जाती है। और यहाँ पर अब ये देखिए ये जो है पीपियाँ वगैरह हैं और इनमें देखिए ये जो आपको दिखाई दे रहा है ना ब्लैक ब्लैक सा गंदगी सी, ये है गाद बोलते हैं इसे। और जब भी हम सरसों का तेल पिड़वाते हैं, निकलवाते हैं सरसों का तेल, उसे पिड़ाना बोलते हैं, उसको जब निकलवाते हैं ना और उसको साथ के साथ जब है कंटेनर वगैरह में भर लेते हैं तो उसकी जो बिल्कुल बारीक वाली जो गंदगी होती है ना वो जो है नीचे ऐसे बैठ जाती है। तो इसको जो है मुझे साफ़ करना है कि ये जो है गाद होती है तो इसे मुझे पहले साफ़ करना है। और फिर जो है हम लोग हमारे खेतों की जो सरसों है उसका तेल पिड़वाने जाएंगे, तो वो वाला वीडियो भी मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूंगी अगर मैंने वीडियो बनाया तो। तो यहाँ पर ये देखिए मैं निकाल रही हूँ, तो ये देखिए कितना सारा जो है ये कचरा निकला है, बहुत ज़्यादा जो है ये बारीक होता है, तो इसको गाद बोला जाता है। और इनको मैं पहले निकाल लूँगी। ये तो इसका जो है ना क्या है, ये बड़ा था तो आराम से निकल गया, और पीपे में से इसे निकालना बड़ा मुश्किल होगा। तो इसमें मुझे क्या है कोई डंडी वगैरह डालनी पड़ेगी निकालने के लिए। और मैंने गैस पे जो है ना गर्म पानी करने के लिए रख दिया है, क्योंकि इसमें ना बहुत ज़्यादा चिकनाई होती है, साथ में जो है थोड़ी स्मेल भी हो जाती है इस गाद की। तो ये मुझे अच्छे से दो से तीन बार जो है वॉश करने पड़ेंगे गर्म पानी से। और उसके बाद जो है इनको अच्छे से सुखाऊंगी एक से दो दिन, और उसके बाद जो है इन्हें हम जाएंगे लेके सरसों का तेल निकलवाएंगे और इनमें जो है सीधा इनमें ही भरवाएंगे। और फिर इनमें भी जो है कुछ दिन बाद जो है गाद नीचे बैठ जाती है। आप चाहो तो जो है इस तेल में जो गाद नीचे बैठ जाती है तो इसे दूसरे कंटेनर में ट्रांसफ़र कर सकते हो, या फिर इसमें ही रहने दीजिए। इस तरह से वो नीचे रह जाएगी, तो आप जो है जब दोबारा भरवाओगे तो इसको साफ़ करके दूसरा तेल निकलवा निकालवा के भर सकते हैं। और यहाँ पर मैं पलटे के जो डंडी है ना, उससे निकालने की कोशिश कर रही हूँ इस कचरे को। और इसका जो छेद है ना, वो थोड़ा छोटा है तो दिक्कत आती है। अब जैसे ही इसका बड़ा था तो हाथ दे के भी निकाला जा सकता है। तो बहुत ज़्यादा जो है गर्मी हो रखी है, देखिए कितने पसीने आ रहे हैं मेरे। और ये देखिए कितना सारा जो है ये कचरा निकला है। तो ये देख लेंगे, अगर कोई काम आएगा मम्मी तो इसे काम में ले लेंगे, नहीं तो इसको जो है कचरे में फेंक देंगे। और बहुत ज़्यादा जो है ये गंदे हो रखे थे अंदर से, तो इनको चलिए साफ़ करेंगे। गर्म पानी में देख के आती हूँ किचन में गर्म हो गया या नहीं हुआ है। तो चलिए मैं चलती हूँ किचन की तरफ और इन दोनों को ही साफ़ करेंगे। इसे रख देते हैं एक साइड। तो फ्रेंड्स ऐसी ही होती है village life. और village life का भी जो है कुछ समस्याएँ होती हैं, कुछ अपना जो है मज़ा है एक अलग, एक प्योरिटी होती है village life में। आपको जो है खाना शुद्ध मिलता है, सब्जियाँ शुद्ध मिलती हैं, दूध शुद्ध मिलता है। ये सारी चीज़ों की शुद्धता है जो आपको सिटी में ना के बराबर या बहुत कम जो है मिलती हैं। और ये देखिए पानी जो है मैं लेके आ गई हूँ किचन में। और जिस बर्तन में मैंने पानी गर्म किया है ना, इसको बोलते हैं डेलची। और हमारे यहाँ जो है दूध इसी में गर्म होता रहता है चूल्हे पे धीरे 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 धीरे। और इसमें मैंने जो है गर्म पानी डाल दिया है और अब ढक्कन लगा के जो है इसे मैं हिलाऊँगी जिससे कि इसकी जो है स्मेल निकल जाए। <laughs> और ये देखिए शौर्य जो है ना जाके स्टूपी पे बैठ गया है। मैं आपको बोल रही थी ना कि स्टूपी इतनी सीधी है कि इसके ऊपर बच्चे सो भी जाएँ ना तो ये बिल्कुल भी जो है नहीं हिलेगी और बिल्कुल भी जो है बच्चों को नहीं गिराती है। शौर्य को बहुत अच्छा लग रहा है। आप बताइए, आप है ना village life का मज़ा ले रहे हैं ना शौर्य? कहाँ मिलता है बताओ शौर्य को ऐसा जयपुर में कि वो जो है भैंस वगैरह के ऊपर बैठे ऐसे एंजॉय करे। तो ये अपनी village life को फुल एंजॉय कर रहा है शौर्य। पता नहीं कब मौका मिलेगा शौर्य को दोबारा। और यहाँ फ्रेंड्स मैं अपने पीपो को साफ़ कर लूँगी और सामने वाली जो भाभी हैं वो मुझसे बात कर रही थी तो इसलिए मैं हंस रही थी। और ज़्यादा कुछ नहीं, गर्म पानी से और डिटर्जेंट से इसे साफ़ कर लूँगी। तो आज का जो ब्लॉग है उसे मैं यहीं पर समाप्त करती हूँ। आशा करती हूँ आपको आज का ब्लॉग पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलिएगा। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, सपोर्ट कीजिएगा।